आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, तो हमारा क्वेश्चन है ethyl magnesium iodide reacts with water to produce a gas with formula. तो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया? हमसे क्वेश्चन में कहा गया है ethyl magnesium iodide, जिसे कि हम ग्रिग्नार्ड रीजन के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? ग्रिग्नार्ड रीजन। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट को ही हम ethyl magnesium iodide कहते हैं। और जब ये रिएक्ट करता है वाटर के साथ तो ये हमें क्या देता है? एक कोई गैस देता है। हमें उस गैस का फॉर्मूला बताना है, केमिकल फॉर्मूला। तो सबसे पहले जब भी ग्रिग्नार्ड रीजन यानी कि ethyl magnesium iodide यानी कि C H five C two H five M M G I जब रिएक्ट करता है वाटर के साथ, किसके साथ? वाटर के साथ, एच टू ओ के साथ ये रिएक्ट करता है, तो हमें प्रोडक्ट में क्या दे देता है? तो ये हमें दे देता है सी टू एच सिक्स। क्या दे देता है? ये हमें दे देता है सी टू एच सिक्स, जिसे कि हम ईथेन के नाम से भी जानते हैं। ये एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होता है और इसके साथ हमें क्या मिल जाता है? मैग्नीशियम की हाइड्रोक्साइड यानी कि M G O H whole twice, magnesium hydroxide मिल जाती है इसके साथ। तो जैसा कि हम देख सकते हैं कि जब भी हम ग्रिग्नार्ड रीजेंट को रिएक्ट करवाते हैं वाटर के साथ, तो ये वाटर के साथ किस तरीके से रिएक्ट करता है? ये जो है यहाँ पर जो एम जी आई है यहाँ पे ये रिएक्ट कर जाता है और जो आई है ये किस फॉर्म में निकल जाता है? आई टू के फॉर्म में निकल जाता है, ऑब्वियसली गैस के फॉर्म में। और Mg जो है, जो यानी कि मैग्नीशियम, ये क्या बना लेता है? एच टू ओ के साथ रिएक्ट करके MgOH whole twice बना लेता है। और बचा हुआ जो हाइड्रोकार्बन यहाँ पे होता है ये क्या कर जाता है? ये रिएक्ट कर जाता है हाइड्रोजन के साथ। ये एक हाइड्रोजन को एक्सेप्ट कर लेता है और ये सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बना लेता है। तो कुछ इस तरह का रिएक्शन होता है जब भी C two H five M G I यानी कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट रिएक्ट करता है वाटर के साथ, तो हमें क्या दे देता है? हमें दे देता है ethane, M G O H whole twice और आयोडीन गैस। तो हमसे जो क्वेश्चन पूछा गया था वो था इसमें कौन सी गैस रिलीज हो रही है, तो मेनली इसमें C two H six gas release हो रही है और आई टू गैस रिलीज हो रही है। तो यहाँ पर जैसे कि हम देख सकते हैं ऑप्शन में हमें क्या दिया गया है, ऑप्शन में हमें सिर्फ C O two, C two H six, C H four और सी थ्री एच एट दिया गया है, यानी कि जो हमारा करेक्ट आंसर है वो क्या है? Option number two, C two H six. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।